नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका इंडिया के strongest YouTube channel SKD all in one पे। गाइस, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के बटन पे क्लिक कर दें, क्योंकि आज से आप लोगों के लिए Future maker की अपडेट एक साल के बाद फिर से मिलने जा रही है। राधेश्याम का चेहरा आप देख रहे हैं, पिछले 2-3 सालों से गोली दे रहा है ये इंसान, लोगों का अरबों रुपए का घोटाला कर चुका है, अभी भी जेल में सड़ रहा है, फिर भी लोगों को ढांढस बताया जा रहा है कि आज मिल जाएगा, कल मिल जाएगा। जो आज एक ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म के ज़रिए मुझे कुछ न्यूज़ मिली है, मैं आपको वो न्यूज़ ज़रूर शेयर करूंगा। अभी मेरे चैनल के ऊपर ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस आपको मिलते रहती हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं जानने के लिए, मेरा व्हाट्सएप नंबर हर वीडियो में रहता है, प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं कैसे Wealthclub से एक महीने की इनकम 1,79,000 रुपये हुई है। और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जिसकी वीडियोस आपको चैनल के ऊपर आते रहेंगी। और अभी लेटेस्ट वीडियो एक आने वाली है, एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आज की डेट में जिसके पास पैसा है उसी की पूछ होती है, जिसके पास पैसा नहीं है तो उसके करीबी रिश्तेदार भी उसको भूल जाते हैं। पैसा ही सारी चीज़ नहीं होती, लेकिन पैसे के बिना भी कुछ नहीं होता, ये आप सब लोगों को पता है। ये राधेश्याम के पिताजी हैं, इनके बारे में मैं कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, लेकिन इनके पिताजी के बगल में जो एक खड़ूस इंसान बैठा हुआ है, ये भी लोगों को गोली दे दे करके और बहुत सारे लोगों को मौत के घाट भी उतार चुके हैं। ये लोग कुछ मैनेजमेंट के लोग ऐसे हैं, कब सोल्यूशन निकलेगा, क्या होगा, कुछ नहीं पता है। अब एक न्यूज़पेपर के ज़रिए जो खबर मुझे आई है, मैं आपको उसके बारे में जानकारी देता हूँ। ये सब इनके टॉप लीडर हुआ करते थे, आज इन लोगों के पास शायद कपड़े तक पहनने के लिए भी नहीं है, ऐसी इनकी कंडीशन हो चुकी है, क्योंकि लोगों से करोड़ों रुपए की वसूली करी है इन लोगों ने, राइट। तो क्या न्यूज़पेपर पे क्या लिखा हुआ है, क्या है? ये अशोक बिस्नोई जी हैं, जो कि मैं इनका फ़ैन हूँ अशोक बिस्नोई जी का, जो कि लोगों को गोली देने में नंबर 1 पोजीशन पे आते हैं कि दोस्तों बस धैर्य बनाए रखें, आपका मैटर सॉल्व हो जाएगा, धैर्य बनाए रखें। बस इन्होंने 3 सालों से लोगों को यही चीज़ बोली है, बस धैर्य बनाए रखें, और इनकी जेब मोटी होते जा रही है, इसलिए इनके जो गाल हैं उनमें लालिमा की भी कमी नहीं दिखाई दे रही है, राइट। तो पेपर की क्या अपडेट है मैं आप सब लोगों को बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, जो हिंदी पढ़ने में सक्षम है। नीमच Future maker कंपनी का फरार आरोपी मेन 2 एजेंट गिरफ्तार, भेजा जेल। नीमच जिला साइबर सेल पुलिस ने करोड़ों की धोखाधड़ी करने वाली future maker life care private limited company के मालवा क्षेत्र के 2 मेन एजेंट को कोर्ट में रिमांड में लेकर लाखों का उनका कमीशन उजागर किया है, जो कि आम जनता को बेवकूफ़ बनाकर जमा किया गया था। वहीं इनके बैंक रिकॉर्ड भी खंगाले जा रहे हैं। वहीं रिमांड की अवधि अवधि के बाद कोर्ट में पेश करने पर उन्हें जेल भेज दिया गया है। तो गाइस आप लोग पढ़ सकते हैं, ये वीडियो चल रही है, इसमें क्या लिखा हुआ है, वो दो एजेंट कौन हैं, उनका नाम तो मैं रिवील नहीं करना चाहूँगा, लेकिन इस तरीके की प्रॉब्लम हुई है। किस तरीके से लोगों ने खून पसीने की कमाई, किसी ने अपने बीवी के जेवर बेच करके, किसी ने अपनी ज़मीन बेच करके, किसी ने अपनी सालों की पूंजी जो सेव करी हुई थी वो लगा रखी है, कैसे कैसे करके लोगों ने पैसा लगाया है। आगे पढ़ सकते हैं आप, साइबर सेल के उप निरीक्षक अभिषेक पाल ने बताया कि हरियाणा की chit fund company future maker life care private limited में करीब करीब सभी की गिरफ्तारी हो चुकी है। लंबे समय से फरार क्षेत्र के मेन एजेंट चिरंजीवी पिता भैरूलाल धाकड़ उम्र 46 48 क्या है मुझे शुद्ध हिंदी नहीं आती वर्ष, और महेश पिता भंवरलाल धाकड़ की उम्र 42 वर्ष निवासी चिकलाना रतलाम ने स्वयं ही कोर्ट में सरेंडर किया था। इस पर पुलिस ने न्यायालय से प्रोडक्शन वारंट पर गिरफ्तार कर 2 दिन की रिमांड में लिया है, जिसमें रिमांड के दौरान पूछताछ में सामने आया है कि वह भी आम जन की तरह कंपनी से पीड़ित हैं। वह कंपनी के एजेंट बने थे और कंपनी की स्कीम को सभी को अवगत कराकर उन्हें जोड़ा था और कंपनी के सभी को रुपए लेकर फरार हो गई। पीड़ित लोगों ने इन दोनों को इसलिए आरोपी बताया है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कलेक्टर के पास चला था मामला। तत्कालीन न्यायालय के पीठासीन अधिकारी कलेक्टर जितेंद्र सिंह राज ने कंपनी के बैंक खातों में जमा राशि से 5 करोड़ 50 लाख रुपए ब्याज सहित कुर्क करने का आदेश दिया था। करीब 2 साल पहले future maker life care private limited एवं FMLC global marketing company Hisar Haryana से नीमच जिले के ब्रांच खोलकर ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर प्रोडक्ट किट 7,500 रुपये में बेचकर चेन सिस्टम के आधार पर सैकड़ों लोगों को करोड़ों की ठगी की थी। तो गाइज़ मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा। नेटवर्क मार्केटिंग जो सिस्टम है वो गलत नहीं है, लेकिन अगर उसको गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है, आपको मनी लॉन्ड्रिंग के तरह आपसे बोला जा रहा है कि आप इतने पैसे जमा करो, आपको इतने साल बाद आपका पैसा इतना हो जाएगा, तो वो बिल्कुल मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर आता है। ऐसी जगह पे अपना पैसा निवेश ना करें। अगर आप कर रहे हैं तो अपने रिस्क पे कर रहे हैं। देखिए, आप इतना ही पैसा निवेश करें जितना कि आप लूज़ करने के लिए रेडी हैं, जिसे लूज़ करने से आपको प्रॉब्लम ना हो, राइट। I hope आपको ये अपडेट पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो चैनल को लाइक ज़रूर करें, वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाएं। Future maker की अपडेट आप लोगों को मिलते रहेगी। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।